नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। तो आज हम बात करेंगे RBL BANK के बारे में, जिसमें आज तकरीबन हमको सात परसेंट यहाँ पे जो शेयर है वो लुढ़कता हुआ दिखता है। आज तकरीबन 119 के ऊपर यहाँ पे भी ट्रेड करा है, नौ रुपये के ज़्यादा यहाँ से हमको नीचे की ओर गिरावट देखने को मिली है आज के दिन। तो इसकी क्या वजह है और इसके क्वार्टरली रिजल्ट में क्या क्या आया उसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे और आपको अगर इसमें पोजीशन बनानी है तो किस लेवल के ऊपर आप बना सकते हैं, तो इसको वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, वो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। साथ में जो लोग इंट्राडे में अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके मेरे telegram channel के ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल्स प्रोवाइड करता रहता हूँ, जिससे कि आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए आज इसमें तकरीबन सात परसेंट की यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। यहाँ पे तकरीबन साढ़े नौ रुपये के आसपास यहाँ पे आरबीएल जो है वो नीचे की ओर आ गया है आज के दिन। सो इसकी वजह क्या है? सो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है कल के दिन, यहाँ पे इसमें आप यहाँ पे देखिए तकरीबन यहाँ पे मार्च 2020 का जो क्वार्टरली रिजल्ट है उसमें तकरीबन इनका जो नेट प्रॉफिट है वो तकरीबन 114 करोड़ के आसपास यहाँ पे है। लेकिन यहाँ पे देखिए पिछले साल के मुकाबले पिछले साल यहाँ पे मार्च 2019 में तकरीबन ये 247 करोड़ के आसपास था और आज आप देखिए 114 करोड़ के आसपास यहाँ पे है। सो यहाँ पे इसमें हमको तकरीबन यहाँ पे आप देख सकते हैं 53.7% यहाँ पे ईयर टू ईयर गिरावट देखने को मिली है, जिसकी वजह से जो शेयर है वो तकरीबन यहाँ पे सात परसेंट का यहाँ पे इसमें नीचे की ओर देखने को मिला है आता हुआ। सो आने वाले दिनों में हमें इसमें और भी गिरावट देखने को मिल सकती है। एक आर यहाँ पे आप देखिए तकरीबन आज साढ़े नौ रुपये यहाँ पे नीचे की ओर आया है। यहाँ पे इसमें वॉल्यूम भी आप देखिए बहुत भरपूर है और यहाँ पे अभी ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। सो उसके थोड़ा सा नीचे आप देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। सो यहाँ पे हम कहेंगे कि अभी इसका यहाँ पे ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज का लेवल अभी टूटा नहीं है। अगर इसको यहाँ पे एक और यहाँ पे कैंडल बनती है मंडे के दिन यहाँ पे, तब हम कहेंगे ये शेयर जो है वह और थोड़ा नीचे की ओर जाने की तैयारी कर सकता है और यहाँ पे हमको वापस यहाँ पे तकरीबन 110 के लेवल के ऊपर हमको देखने को मिल सकता है आने वाले अगले हफ्ते के अंदर अंदर। सो अगर मंडे को यहाँ पे मार्केट जो है वो नेगेटिव में रहती तो यहाँ से शेयर जो है RBL BANK में भी यहाँ पे नेगेटिव थोड़ा रिस्पांस देखने को मिल सकता है और यहाँ से शेयर जो है वो तकरीबन 110 के लेवल के आसपास हमको देखने को मिल सकता है अगले एक दो दिन के अंदर अंदर। और यहाँ पे आप देखिए जो यहाँ पे सात परसेंट की यहाँ पे मूवमेंट आई है, इसमें तकरीबन यहाँ पे जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी आप देखिए वॉल्यूम के साथ यहाँ पे मूवमेंट हुई है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि अगर मान लीजिए मंडे के दिन भी यहाँ पे वॉल्यूम के साथ और यहाँ पे नीचे गिरावट आती है तो हमको यहाँ पे भारी गिरावट, जो इसका जो यहाँ यहाँ पे लो बना था तकरीबन एक सौ एक रुपये के आसपास यहाँ पे हमको वो भी यहाँ पे अगर टूटता हुआ दिख सकता है अगले आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर अंदर। अगर यहाँ पे मार्केट जो है मार्केट थोड़ा नीचे की ओर आती है अगले एक दो हफ्ते में, तो यहाँ से हम कहेंगे अभी यहाँ पे खरीदारी करने का टाइम नहीं है। अभी यहाँ पे आज के दिन गिरावट देखने को मिली, हमको आने वाले और टाइम में भी गिरावट देखने को मिल सकती है। सो आज हम आज के डेटा के ऊपर डेटा के ऊपर यहाँ पे हम देख सकते हैं टोटल क्वांटिटी जो ट्रेडेड हुई है आज वो तकरीबन छः करोड़ छियासठ लाख के आसपास यहाँ पे हुई है, जो कि पिछले दिनों से थोड़ा ज़्यादा है। और डिलीवरेबल क्वांटिटी भी तकरीबन एक करोड़ और पाँच लाख यहाँ पे डिलीवरी जो है वो क्वांटिटी में रखी गई, तकरीबन पंद्रह परसेंट के आसपास है यहाँ पे। सो यहाँ पे हम पिछले दिनों के आसपास देख लेते हैं, पिछले चार पाँच दिनों में यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे सात परसेंट, नौ परसेंट, सात परसेंट, बारह परसेंट, अठारह, तेरह, बारह सौ, आज पंद्रह परसेंट जो है वह पिछले एक हफ्ते में थोड़ा एवरेज से थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे हम कह सकते हैं डिलीवरेबल क्वांटिटी में देखने को मिली है। यहाँ पे आप देखिए तकरीबन आज के दिन एक करोड़ पाँच लाख के आसपास यहाँ पे डिलीवरी जो है क्वांट डिलीवरेबल क्वांटिटी है टोटल। और यहाँ पे पिछले दिनों में आप देख सकते हैं forty six, fifty, thirty, forty, seventy, सो एक करोड़ एक करोड़ के आसपास यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो लास्ट बार था वो तकरीबन सत्ताईस अप्रैल को यहाँ पे था। तो यहाँ पे क्वांटिटी भी यहाँ पे आप देख सकते हैं परसेंटेज वाइज भी बीस परसेंट के आसपास हमको देखने को मिली थी। सो जैसे यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ता है किसी भी दिन यहाँ में RBL BANK के अंदर, तो उसमें यहाँ पे डिलीवरी क्वांटिटी भी यहाँ पे थोड़ी सी बढ़ती है, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए ये पहले ही इसका जो हाई था, तो यहाँ पे आप देखिए कोरोना वायरस से पहले इसका जो हाई था वो तकरीबन साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास यहाँ पे ये 2020 के पहले महीने में यहाँ पे ट्रेड कर रहा था। सो साढ़े तीन सौ से यहाँ पे अभी एक सौ दस रुपये के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिला है। सो इसमें बहुत ज़्यादा गिरावट देख देखी गई है अभी आने वाले इतने टाइम के अंदर पिछले में, और हमको आने वाले टाइम में इसमें थोड़ा सा यहाँ पे स्टेबल होता हुआ देखने को मिल सकता है। सो अगर मान लीजिए आपको यहाँ पे बाइंग वगैरह करनी है तो आप यहाँ से थोड़ी बाइंग कर सकते हैं अगर यहाँ, और उसके बाद थर्टी थर्टी परसेंट यहाँ पे आप इस बाइंग कर सकते हैं। अगर यहाँ पे उससे भी नीचे अगर एक सौ दस का लेवल यहाँ पे उसके आसपास भी अगर थोड़ा सा आता है फिर से थोड़ी सी बाइंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर 101 के आसपास अगर आएगा नीचे तो अगर उससे नीचे आए आ सकता है, मान लीजिए अगर उस 101 का लेवल अगर इसने तोड़ता तोड़ दिया तो अगला जो लेवल होगा वो तकरीबन 80 के आसपास यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो निफ्टी बैंक में भी आप देख सकते हैं, निफ्टी बैंक में भी क्योंकि ये बैंकिंग का शेयर है, यहाँ पे आप देखिए ये उसी लेवल के अंदर अंदर ही पिछले एक महीने में यहाँ पे घूम रहा है। सो यहाँ पे आप देखिए यहाँ से फिर से ऊपर गया, नीचे गया, ऊपर गया, नीचे गया। यहाँ पे ये जो लेवल है इसका तकरीबन आप देखिए अठारह हज़ार छः सौ से लेके यहाँ पे इक्कीस हज़ार के आसपास इसी लेवल के अंदर यहाँ पे अभी ये घूम रहा है। सो आने वाले टाइम में भी हमें इसी लेवल के अंदर यहाँ पे घूमता हुआ देखने को मिल सकता है। सो इसके इसी वजह से यहाँ पे RBL BANK में भी हमें यहाँ पे बहुत तेज़ी देखने को अभी थोड़ा टाइम नहीं मिल सकती जब तक ये यहाँ पे कोई अच्छी खासी इसके बारे में खबर नहीं आती। यहाँ पे इसके क्वार्टरली रिजल्ट जो है वो भी यहाँ पे पिछले क्वार्टरली रिजल्ट के मुकाबले यहाँ पे सही आए हैं, लेकिन ईयर टू ईयर में यहाँ पे ये कम देखने को मिले हैं। सो इसी वजह से आज का जो शेयर है वो नीचे की ओर आ गया है। सो ये था आजकल आज का एनालाइज। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।